खुशखबरी खुशखबरी खुशखबरी। जी हाँ मित्रों, मिठाई बांटने का समय आ चुका है। लड्डू बांटने, नाचने, कूदने की कीजिए तैयारी। पूरे तीस सालों के इतिहास के बाद इस बार 15 मार्च के दिन भगवान मंगल देव राशि परिवर्तन कर रहे हैं और इसी के साथ शनि और मंगल की युति बन रही है। मित्रों, पूरे तीस सालों के बाद इस तरह का महासंयोग बन रहा है कि मंगल और शनिदेव दोनों एक साथ एक ही भाव में युति बना रहे हैं। और जैसे ही पंद्रह मार्च के दिन मंगल देव का राशि परिवर्तन होगा, उसके तुरंत बाद छह राशियों की किस्मत में बहुत ही बड़ा परिवर्तन होने वाला है। छह राशि वाले लोगों का भाग्य उदय होने जा रहा है। शनिदेव के विशेष आशीर्वाद से छह राशियाँ अगले तीन सालों में करोड़पति बनने वाली है। तो चलिए एक एक करते हुए जान लेते हैं कौन कौन सी है वो छह सबसे ज़्यादा सौभाग्यशाली राशियाँ जिनकी किस्मत के दरवाजे न्याय के देवता भगवान शनिदेव और मंगल देव के आशीर्वाद से इसी साल मार्च से ही बदलने वाले हैं। तो सभी राशियों के बारे में अपन इस वीडियो में चर्चा करेंगे। ऐसे में वीडियो को पूरा लास्ट तक ज़रूर देखिए। और हाँ मित्रों, वीडियो को लाइक ज़रूर करें और कमेंट बॉक्स में जय शनिदेव लिखते हुए वीडियो को अपने मित्रों के साथ फेसबुक पर ज़रूर शेयर कर दीजिए ताकि काम की जानकारी का जो अपडेट है ना, वो सभी व्यक्तियों तक पहुँच सके। ओम नमः शिवाय, जय श्री कृष्णा, जय श्री शनेश्वराय नमः मित्रों। पंद्रह मार्च 2024 की शाम को पांच बजकर बयालीस मिनट पर भगवान मंगलदेव शनिदेव की राशि कुंभ राशि में गोचर करेंगे, जहाँ कुंभ राशि में शनिदेव पहले से ही विराजमान है और साथ ही मंगल देव के गोचर करने से शनि और मंगल की युति बन रही है और शनि और मंगल की युति से छह राशि वाले लोगों के जीवन में बहुत ही बड़ा परिवर्तन होने वाला है। छह राशियों की किस्मत में बड़ा बदलाव होने जा रहा है। कई राशियों की किस्मत चमकने वाली है तो साथ ही उनके धन और संपत्ति में भी बढ़ोतरी होने के योग बन रहे हैं। तो सभी राशियों के बारे में इसी वीडियो में अपन चर्चा करेंगे। कमेंट बॉक्स में जय शनिदेव नहीं लिखा है तो फटाफट से लिख दीजिए और वीडियो को फेसबुक पर भी शेयर कर दीजिए ताकि सभी व्यक्तियों तक यह काम का अपडेट जो है वो पहुँच सके। चलिए एक एक करते हुए जान लेते हैं, मंगल और शनि की युति से 15 मार्च के बाद सबसे पहली जो भाग्यशाली राशि बनेगी वो आती है मकर राशि, जिनके नाम का पहला अक्षर भो, जा, जी, खी, खू, खे, खो, गा और गी से शुरू होता है, उनकी मकर राशि होती है। जैसे कि जगदीश, भोजराज, गीता, खेमराज, इस तरह से जिनका भी नाम होता है ना, उनकी मकर राशि बनती है। मकर राशि के स्वामी भगवान शनिदेव है और साथ ही इस बार 15 मार्च के दिन जिसे मंगल और शनि की युति बनेगी, यह युति मकर राशि वाले लोगों के लिए बहुत ही अच्छा परिवर्तन लेकर आएगी, यानी कि आप लोगों के लिए लाभकारी साबित होगी। क्योंकि एक तो मंगल का गोचर आपकी राशि के धन और वाणी के भाव पर बनने जा रहा है और साथ ही मकर राशि में शनि की साढ़े साती भी चल रही है। साढ़े साती की वजह से पिछले दो या ढाई सालों से आपके जीवन में कई सारी परेशानियाँ बनी हुई थी। धन का नुकसान हो रहा था, व्यापार में कोई भी ग्रोथ नहीं थी, नौकरी में भी कुछ खास मज़ा नहीं आ रहा है, घर परिवार में कुछ भी दुख, पीड़, चिंता, टेंशन, तनाव बना रहता है, स्वास्थ्य खराब रहता है। कुल मिलाकर साढ़े साती का असर जो है वो आप लोगों को देखने को मिल रहा था। लेकिन इस बार जैसे ही भगवान मंगल देव जो है वो 15 मार्च के दिन शनि के साथ युति बनाएंगे, शनिदेव और मंगल देव का मिलन होगा। उसके बाद से ही समय समय पर अगले एक साल के दौरान मकर राशि वाले लोगों को अचानक से धन की प्राप्ति हो सकती है। आपकी वाणी का प्रभाव बढ़ेगा, जिससे दूसरे लोग आपसे प्रभावित होंगे। वहीं आप अपने कार्य को काफी लगन और मेहनत के साथ और भी अच्छे तरीके से करते चले जाएंगे और लगभग सभी कार्यों में आपको सफलता प्राप्त होगी। आपका तनाव दूर होगा, टेंशन और चिंता जो है ना वो धीरे धीरे कम होगी और साथ ही नौकरी और करियर दोनों में ही इस बार मार्च में ही उन्नति देखने को मिलेगी। अगर आप कोई भी नौकरी करते हैं या जॉब वगैरह करते हैं ना, तो मार्च के बाद से ही आपको ऐसा ऐसा फील होने लगेगा कि आपके प्रमोशन की बातचीत चल रही है, आपके जो वरिष्ठ अधिकारी है, जो आपके बॉस है, वो आपके काम से संतुष्ट रहेंगे और साथ ही आपको अपनी किस्मत का पूर्ण रूप से साथ मिलेगा। इसी महीने में आपकी तनख्वाह तो बढ़ेगी ही, मन चाही जगह पर आपका ट्रांसफर भी हो सकता है। जो व्यक्ति व्यापार करते हैं, चाहे पार्टनरशिप में कोई भी कामकाज करते हो या अपना स्वयं का व्यापार करते हो, मार्च के बाद आपको अपने व्यापार में दिन दुगुनी रात चौगुनी गति के साथ तरक्की हासिल होगी। इनकम के नए नए माध्यम बनेंगे, आर्थिक स्थिति मजबूत होगी और साथ ही आपको पहले की तुलना में इस साल काफी अच्छा मुनाफा कमाने में सफलता मिलेगी। घर परिवार में आपका जो तालमेल है वो अच्छा रहेगा, माहौल सुखद रहेगा। अगर पैतृक संपत्ति को लेकर कोई भी वाद विवाद चल रहा है आपके परिवार में, भाइयों के बीच में, बहनों के बीच में, तो अगले एक से दो महीनों के दौरान आपका समझौता हो सकता है, वो वाद विवाद भी खत्म हो सकता है। शनिदेव के शुभ आशीर्वाद से जो विद्यार्थी है लंबे समय से सरकारी नौकरी या किसी उच्च शिक्षा के लिए अच्छे कॉलेज में प्रयास कर रहे हैं ना, उन लोगों को भी बड़ी खुशखबरी मिलने वाली है। इस महीने से ही आपका जो राजयोग है वो काफी अच्छा और स्ट्रोंग रहेगा। साथ ही अगर आपके ऊपर कोई भी मुकदमा चल रहा है, कोई कोर्ट केस चल रहा है, तो उसमें भी सफलता मिलने के पूरे आसार नजर आ रहे हैं। मकर राशि वाले लोगों को उपाय बताया गया है कि आप प्रत्येक शनिवार की संध्या काल के समय शनिदेव के नाम से सरसों के तेल का दीपक जरूर जलाएं और साथ ही ओम सन शनिश्चराय नमः इस मंत्र का 108 बार स्मरण करें। मित्रों, साढ़े साती में आपको इतना अच्छा फल प्राप्त होगा कि भगवान शनिदेव की कृपा से यह साढ़े साती 25 मार्च 2025 तक रहेगी आपकी राशि में और साथ ही 25 मार्च 2025 तक आप लोगों को काफी ज्यादा तरक्की प्रदान करेगी। अब उतरती हुई साढ़े साती का आपको काफी अच्छा लाभ मिलेगा। ज्यादा से ज्यादा संख्या में कमेंट बॉक्स में जय शनिदेव लिखें और साथ ही वीडियो को शेयर भी कर दीजिए। चलिए जान लेते हैं मंगल और शनिदेव की युति से अगली यानी कि दूसरी जो भाग्यशाली राशि बनेगी उसके बारे में। उससे पहले आपको एक महत्वपूर्ण बात बताना चाहूंगा कि जिंदगी में आप कई ऐसे लोगों से मिले होंगे जो कि बहुत ही ज्यादा मेहनत करते हैं, तो वहीं कुछ लोग आपको ऐसे भी मिले होंगे जो बहुत कम मेहनत करने के बावजूद भी बहुत ही आगे तक पहुंच जाते हैं। वहीं जिंदगी में आप कुछ ऐसे लोगों से भी मिले होंगे जो पूरी उम्र भर मेहनत करते ही रहते हैं, लेकिन आखिर वो हासिल नहीं कर पाते जिनके वो हकदार होते हैं, यानी कि जीवन उनका गरीबी में ही निकल जाता। मित्रों, ये ग्रहों का खेल नहीं तो और क्या है। और इसी के समाधान के लिए हमारे गुरुजी आप तक लेकर आए हैं आपके अपने जीवन के बारे में व्यक्तिगत यानी कि पर्सनलाइज्ड कुंडली, जिससे आप घर बैठे यह पता लगा सकेंगे कि आपके नौ ग्रह आपके बारे में क्या कहना चाहते हैं। क्या आपकी कुंडली यानी कि किस्मत में कोई दोष तो नहीं? अगर दोष है तो वो क्या है, उसका समाधान क्या है? कोई ग्रह आपके लिए कमजोर तो नहीं, उसको मजबूत करने का उपाय क्या है? आपका भाग्य उदय कब होगा? जीवन में अच्छे दिन कब आएंगे? नौकरी या व्यापार किसमें आपको ज्यादा तरक्की, ज्यादा सफलता प्राप्त होगी? कौन सा व्यापार आपके लिए सबसे अच्छा और शुभ फलित रहेगा? आपके लिए भाग्यशाली रत्न कौन सा है? उसको पहनने की विधि क्या है? आपका स्वयं का मकान कब बनेगा? सरकारी नौकरी का योग कब तक रहेगा? कुंडली में कितने राजयोग बनते हैं? उसके बारे में संपूर्ण जानकारी हम आपको कुंडली रिपोर्ट में बताने जा रहे हैं, जिसको अभी जो आप ये स्क्रीन पर नंबर देख पा रहे हैं ना, उस पर व्हाट्सएप पर संपर्क करके आप हमारे गुरुजी से बात कर सकते हैं। और दो सौ इक्यावन रुपए की छोटी सी नामात्र की फीस में आप अपने संपूर्ण जीवन की महाजन्म कुंडली के बारे में जान सकते हैं। अगर आपकी कोई भी समस्या है जिसका आप समाधान चाहते हैं, जैसे कि आपका विवाह का योग नहीं बन रहा है, बहुत जगहों पर आप रिश्ता देख देख कर आखिर थक चुके हैं, परेशान हो चुके हैं, लेकिन कहीं पर भी कोई भी रिश्ता फाइनल नहीं हो पाता या रिश्ता होकर बार बार टूट जाता है। व्यापार में आपको लगातार नुकसान हो रहा है, घर में धन की कमी बनी रहती है, या आपके ऊपर कर्ज हो चुका है जिसको आप चुका नहीं पा रहे हैं। आप कमाते तो अच्छा है, लेकिन महीना खत्म होते होते पता नहीं पैसा कहां खर्च हो जाता, धन की बचत नहीं हो पाती। आपके बनते बनते काम लगातार अटक जाते हैं, रुक जाते हैं। पति पत्नी के बीच आपस में बनती नहीं है, घर परिवार में लड़ाई झगड़ा या गृह कलेश बना रहता है, या लड़का लड़की का विवाह होने जा रहा है, संबंध होने जा रहा है और विवाह से पहले आप दोनों का कुंडली मिलान करवाना चाहते हैं, अष्टकूट रीति से गुण मिलान करवाना चाहते हैं। अगर कुछ भी समस्या है तो स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर व्हाट्सएप पर संपर्क करके आप हमारे गुरुजी से बात कर सकते हैं और दो सौ इक्यावन रुपए की छोटी सी नामात्र की फीस में आप अपने संपूर्ण जीवन की महाजन्म कुंडली के बारे में जान सकते हैं। चलिए मित्रों, 15 मार्च से मंगल और शनिदेव की युति से अगली यानी कि दूसरी जो भाग्यशाली राशि बनेगी वो आती है मेष राशि, जिनके नाम का पहला अक्षर ला, ली, लू, ले, लो, ए, चू, चे और चो से शुरू होता है, उनकी मेष राशि होती। मित्रों, मंगल देव का गोचर मेष राशि वाले लोगों के लिए बहुत ही अच्छा और लाभप्रद सिद्ध होने वाला है, क्योंकि एक तो मंगल देव आपकी राशि के स्वामी है मेष राशि के, और साथ ही आपकी की राशि में मंगल देव जो है वो इनकम और लाभ के स्थान पर गोचर कर रहे हैं। ऐसे में आप लोगों की इनकम में जबरदस्त रूप से बढ़ोतरी हो सकती है। अगर आप कोई भी नया व्यापार शुरू करना चाहते हैं, नया कोई भी काम धंधा बिजनेस शुरू करना चाहते हैं, तो मार्च के बाद समय आपके लिए बहुत ही अच्छा और अनुकूल रहेगा। अगर आपने कोई भी पुराना इन्वेस्टमेंट कर रखा है, निवेश कर रखा है, तो भी लाभ के आसार है। जिन लोगों का काम कारोबार इंपोर्ट एक्सपोर्ट से जुड़ा है, विदेश से जुड़ा है, या कोई भी व्यक्ति विदेश में जाकर नौकरी कर रहे हैं या नौकरी करने के लिए प्रयास कर रहे हैं ना, ऐसे लोगों को बड़ी सफलता मिल सकती है। आपको धन का लाभ हो सकता है और साथ ही इस दौरान आपके साहस और पराक्रम दोनों में ही बढ़ोतरी देखने को मिलेगी। चलिए जान लेते हैं मंगलदेव और शनिदेव की युति से 15 मार्च से ही अगली जो भाग्यशाली राशि बनेगी वो आती है तुला राशि, जिनके नाम का पहला अक्षर रा, री, रू, रे, रो, ता, ती, तू और ते से शुरू होता है, उनकी तुला राशि होती है। तुला राशि वाले लोगों के लिए भी मंगल देव का राशि परिवर्तन करना बहुत ही अच्छा और शुभ फलदायी साबित होने वाला है, क्योंकि एक तो मंगल देव आपकी कुंडली के पांचवें घर में गोचर कर रहे हैं। ऐसे में इस समय संतान से जुड़ा आपको कोई भी शुभ समाचार मिल सकता है। शनिदेव के आशीर्वाद से आपकी संतान की यानी कि बच्चों की शादी या फिर नौकरी लग सकती है। आपके जीवन में भोग और विलासिता के साधन बढ़ेंगे। घर में कोई भी लग्जरी आइटम आप खरीद सकते हैं। अगर आपका किसी के साथ प्रेम प्रसंग चल रहा है तो उसमें भी आपको सफलता मिल सकती है। कहीं से भी अचानक से धन लाभ होने का योग बनेगा और साथ ही भगवान शनिदेव और मंगल देव के आशीर्वाद से इसी साल 2024 में मार्च के बाद से ही आपको बड़ी खुशखबरी मिलने वाली है। जो भी तुला राशि वाले अगर किसी के साथ प्रेम संबंधों में पहले से ही है और आप उसके प्रति वफादार है और आप चाहते हैं उसी के साथ विवाह करना, तो 15 मार्च के बाद उचित समय देखकर आप उनको विवाह का प्रस्ताव दे सकते हैं। और ग्रहों की पूर्ण दशा इस बात का संकेत कर रही है कि आपका प्रेम विवाह का प्रस्ताव जो है वो मंजूर भी हो जाए। चलिए जान लेते हैं मंगल देव के गोचर के बाद अगली यानी कि अंतिम जो भाग्यशाली राशि बनेगी ना, वो आती है वृषभ राशि, जिनके नाम का पहला अक्षर ई, उ, ए, ओ, वा, वी, वु, वे और वो से शुरू होता है, उनकी वृषभ राशि होती है। मित्रों, मंगल देव का गोचर करना वृषभ राशि वाले लोगों के लिए नई नौकरी का अवसर दे सकता है। अगर आप प्राइवेट नौकरी करते हैं या बेरोजगार है और अपनी नौकरी बदलना चाहते हैं या कोई भी नई नौकरी के लिए आप तलाश कर रहे हैं, तो 15 मार्च से लेकर 31 मार्च तक यह 15 दिनों का जो समय है ना, यह आप लोगों के लिए बहुत ही अच्छी खुशखबरी लेकर आने वाला है। आपको अच्छी जगह से नौकरी के अवसर मिलेंगे और साथ ही आपका जो पद और पेशा दोनों में ही बढ़ोतरी हो सकती है। जो लोग विदेश में बसना चाहते हैं, विदेश में जाकर नौकरी करना चाहते हैं या विदेश में इंपोर्ट एक्सपोर्ट का कोई भी नया व्यापार शुरू करना चाहते हैं, ऐसे लोगों को भी 15 मार्च के बाद बड़ी खुशखबरी मिल सकती है। आप जो भी प्रयास करेंगे उसी में सफल बनेंगे और साथ ही व्यापारी वर्ग के लोगों को भी व्यापार में अपार रूप से लाभ प्राप्त होने के अनुमान है। तो चलिए मित्रों, इसी के साथ मंगल और शनिदेव की युति से जुड़े इस वीडियो को फिलहाल के लिए यहीं पर देते हैं विराम। फिर से होंगे हाजिर एक और नई और काम की जानकारी के साथ। तब तक के लिए ओम नमः शिवाय, जय श्री कृष्णा, जय श्री राधे।